नमस्कार मेरे विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा बारहवीं आरोह भाग टू से एक महत्वपूर्ण कविता पढ़ने जा रहे हैं। कविता का नाम है बादल राग। Surykant Tripati Nirala उसके कवि हैं। इनका परिचय इस प्रकार है। अठारह सौ निन्यानवे महिषा दल बंगाल के मेदिनीपुर जिले में इनका जन्म हुआ और पारिवारिक जो गांव है वो उन्नाव उत्तर प्रदेश में है। इनकी रचनाएं अनामिका, परिमल, गीतिका, बेला, नए पत्ते, अणिमा, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, ये सब कविता संग्रह हैं। इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं और इनके द्वारा प्रकाशित पत्रिकाएं हैं समन्वय, मतवाला। इनका निधन 1961 में हुआ था। ये छायावाद के ऐसे कवि हैं जो एक ओर कबीर की परंपरा से जुड़ते हैं तो दूसरी ओर समकालीन कवियों के प्रेरणा स्रोत भी हैं। उनका ये विस्तृत काव्य संसार अपने भीतर संघर्ष और जीवन, क्रांति और निर्माण, ओज और माधुर्य, आशा और निराशा के द्वंद्व को कुछ इस तरह समेटे हुए है कि वह किसी भी सीमा में बंद नहीं पाता। विषयों और भावों की तरह भाषा की दृष्टि से भी निराला की कविता के कई रंग हैं। एक तरफ तत्सम सामासिक पदावली और ध्वन्यात्मक बिंबों से युक्त राम की शक्ति पूजा और कठिन छंद साधना का प्रतिमान तुलसीदास है, तो दूसरी तरफ देसी टटके शब्दों का सेंधापन लिए कुकुरमुत्ता, रानी और कानी, महंगू महंगा राज जैसी कविताएं भी इन्होंने रची हैं। बादल राग कविता अनामिका में छह खंडों में प्रकाशित है। यहाँ उसका छठा खंड लिया गया है। आम आदमी के दुख से त्रस्त कवि यहाँ बादल का आह्वान क्रांति के रूप में कर रहा है, क्योंकि विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते किसान मजदूर की आकांक्षाएं बादल को नवनिर्माण के राग के रूप में पुकार रही हैं। तो यहाँ पर बादल जो है वो शोषित वर्ग के लिए क्रांति दूत बनकर आया है। बादल राग कविता हम पढ़ने जा रहे हैं। बहुत ही सरल शब्दों में समझाने का प्रयास करूंगी। अंत तक बने रहिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। एक एक पंक्ति का शब्दार्थ और भावार्थ सरल शब्दों में समझेंगे। तीरती है समीर सागर पर अस्थिर सुख पर दुख की छाया, जग के दग्ध हृदय पर निर्दय विप्लव की प्लावित माया। ये तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से, घनभेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, उर्मे पृथ्वी के आशाओं से नवजीवन को ऊंचा कर सिर ताक रहे हैं ए विप्लव के बादल।
तो यहाँ पर तीर्ति का अर्थ है तैरती, समीर का अर्थ है हवा, सागर का अर्थ है समुद्र। तो समीर सागर का अर्थ हुआ वायु रूपी हवा, वायु रूपी समुद्र। अस्थिर मतलब क्षणिक, चंचल, दग्ध मतलब जला हुआ, निर्दय का अर्थ है बेदर्द, विप्लव का अर्थ है विनाश और प्लावित का अर्थ है बाढ़, बाढ़ से ग्रस्त। रणतरी मतलब युद्ध की नौका और माया मतलब एक तरह का खेल, आकांक्षा कामना इच्छा। आगे भेरी शब्द दिया है, उसका अर्थ है नगाड़ा, सजग मतलब जागरूक, सुप्त मतलब सोया हुआ, अंकुर बीज से निकला हुआ नन्ना सा पौधा, उर मतलब हृदय, ताकना अपेक्षा से एकटक देखना। तो चलिए इसका अभी हम सरल भावार्थ देखते हैं और ये इसके जो कठिन शब्द हैं, शब्दार्थ हैं, आप नोटबुक में लिखते जाइएगा। अब मैं इसका सरल भाषा में आपको भावार्थ समझाती हूँ। कविता थोड़ी कठिन है लेकिन सरल भाषा में समझाने का प्रयास करूँगी। आपको जब ये पंक्तियाँ आए एग्जाम में लिखने के लिए दिया जाए तो इस तरह से प्रश्न आता है कि सप्रसंग व्याख्या कीजिए, प्रस्तुत पंक्तियों की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। तो सबसे पहले आपको प्रसंग लिखना होता है। कैसे? प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता बादल राग से लिया गया है। इसके रचयिता Surykant Tripati Nirala है और इन पंक्तियों में क्या बताया गया है वो भी आपको लिखना पड़ेगा। इसमें कवि ने बादल को विप्लव व क्रांति का प्रतीक मानकर उसका आह्वान किया है। फिर आगे एक एक पंक्ति का आपको अर्थ लिखना है। तो तीर्ति है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया। कवि बादल को संबोधित करते हुए कहता है कि हे क्रांतिदूत बादल, तुम आकाश में ऐसे मंडराते रहते हो जैसे पवन रूपी सागर पर कोई नौका तैर रही है। ये उसी प्रकार है जैसे अस्थिर सुख पर दुख की छाया मंडराती रहती है। तो ऐसे मतलब आप मंडराते रहते हो जैसे कि पवन रूपी सागर पर कोई नौका तैर रही है और वह उसी प्रकार लगती है जैसे अस्थिर सुख पर दुख की छाया आ गई है, क्योंकि सुख अस्थिर रहता है और दुख हमेशा छाया रहता है। सुख हवा के समान चंचल है तथा अस्थायी है। बादल आगे कहते हैं कि बादल संसार के जले हुए हृदय पर निर्दयी प्रलय रूपी माया के रूप में हमेशा स्थित स्थित रहते हैं।
बादल युद्ध रूपी नौका में आम आदमी की इच्छाएं भरी हुई हैं, किनमें? बादलों में। कवि कहता है कि हे बादल, तेरी भारी भरकम गर्जना से धरती के गर्भ में सोए हुए अंकुर सजग हो जाते हैं। घन भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, मतलब तुम्हारी भयंकर गर्जना से जो सुप्त सोए हुए अंकुर, अंकुर मतलब छोटे पौधे हैं, वो निकल आते हैं, बाहर निकल आते हैं। कहने का मतलब है जो निष्क्रिय लोग हैं, जो कमजोर लोग हैं, वो भी तुम्हारे उत्साह देने से, तुम्हारी भयंकर गर्जना से उनमें भी उत्साह आ जाता है और वो भी पूंजीपति लोगों का विरोध करने के लिए उनके खिलाफ खड़े हो जाते हैं उत्साह से। मतलब कमजोर और निष्क्रिय व्यक्ति भी संघर्ष के लिए तैयार हो जाते हैं। नवजीवन को ऊंचा कर सिर ताक रहे ए विप्लव के बादल। तो हे विप्लव के बादल, ये अंकुर नए जीवन की आशा में सिर उठाकर तुझे ताक रहे हैं, अर्थात शोषितों के मन में भी अपने उद्धार की आशाएं फूट पड़ती हैं। समझ में आया होगा बच्चों। फिर से मैं बताती हूँ कि बादलों को क्रांति का प्रतीक मानते हुए कवि कहते हैं कि हे क्रांति रूपी बादल, तुम आकाश में ऐसे मंडराते रहते हो जैसे पवन रूपी सागर पर कोई नौका तैर रही है, और ये उसी प्रकार है जैसे अस्थिर सुख पर दुख की छाया मंडराती रहती है। मतलब सुख है वो क्षणिक है, अस्थिर है, और दुख है वो हमेशा मंडराया रहता है। सुख हवा के समान चंचल है तथा अस्थायी है। बादल संसार के जले हुए हृदय पर निर्दयी प्रलय रूपी माया के रूप में हमेशा स्थित रहते हैं। तो मतलब निर्दयी लोग हैं, उनके ऊपर हमेशा बादल मंडराए रहते हैं। जो पूंजीपति लोग हैं उनको हमेशा डर लगता रहता है कि कभी भी क्रांति हो सकती है और हमारा विनाश हो सकता है। और इस भयंकर गर्जना से, बादलों की भयंकर गर्जना से जो कमजोर लोग हैं, निष्क्रिय व्यक्ति हैं, जो कमजोर हैं, उनमें आशाओं का संचार होता है, उत्साह का संचार होता है, और वो पूंजीपतियों के खिलाफ विरुद्ध लड़ने को तैयार हो जाते हैं आपकी भयंकर गर्जना से, और उनमें वो आपको ताकते रहते हैं नवजीवन की आशा में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर बादलों को क्रांतिदूत के रूप में चित्रित किया गया है। प्रगतिवादी विचारधारा का प्रभाव दिखाई दे रहा है। तत्सम शब्दावली भी है इसमें, और समीर सागर दुख छाया इसमें रूपक अलंकार है। सजग सुप्त में सजग और सुप्त मतलब स आया, फिर से स आया शब्द में, तो अनुप्रास अलंकार है और एक तरह से वीर रस का प्रयोग किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरी पंक्तियों की ओर। फिर फिर बार बार गर्जन, वर्षण मूसलाधार हृदय थाम लेता संसार, सुन सुन घोर वर्ज हुंकार, असनी पात से सापित उन्नत सत सत वीर, छत विछत हत अचल शरीर, गगन स्पर्शी स्पर्धा धीर, हंसते हैं छोटे पौधे लघुभार, सस्य अपार, हिल हिल खिल खिल हाथ मिलाते तुझे बुलाते, विप्लव रव के छोटे हैं शोभा पाते। तो एक एक शब्द का पहले शब्दार्थ मैं बता देती हूँ, नोटबुक में लिख लीजिएगा। फिर फिर मतलब आप जानते ही हो, गर्जन मतलब गरजना, वर्षण का मतलब है बारिश, मूसलाधार तेज बारिश, हृदय थामना मतलब एकदम से अपने आप को रोक लेना, भयभीत हो जाना, और घोर का अर्थ है भयंकर, वज्र मतलब हुंकार, वज्रपात के समान भयंकर आवाज, अग्निपात मतलब बिजली गिरना, सापित का अर्थ है सांप से ग्रस्त, उन्नत का अर्थ है बड़ा, सत सत सैकड़ों, विक्षिप्त घायल, और हत मतलब मरे हुए, अचल का अर्थ है पर्वत, गगन का अर्थ है गगन स्पर्शी मतलब आकाश को छूने वाला, और इस पर डरता मतलब धीरे आगे बढ़ने की होड़ करने हेतु बेचैनी, लघु भार हल्के, सस्य हरियाली, अपार मतलब बहुत, रव मतलब शोर। तो फिर से इसका प्रसंग आप वैसे ही लिखेंगे। तो यहाँ पर कवि कहते हैं कि हे क्रांतिकारी बादल, तुम बार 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 गर्जन करो, बार बार गर्जन करते हो मतलब गरजते हो और मूसलाधार बारिश करते हो, तुम्हारी वज्र के समान भयंकर आवाज को सुनकर संसार अपना हृदय थाम लेता है। तो वर्षण मूसलाधार हृदय थाम लेता संसार, तो तुम्हारी बार बार गर्जना से और मूसलाधार बारिश करने से संसार अपना हृदय थाम लेता है, अर्थात भयभीत हो जाता है। फिर आगे कवि कहते हैं, अग्निपात से शापित उन्नत सतसत वीर। अग्निपात मतलब बिजली गिरना, तो बिजली गिरने से आकाश की ऊंचाइयों को छूने की इच्छा रखने वाले ऊंचे पर्वत भी उसी प्रकार घायल हो जाते हैं जिस प्रकार से रण क्षेत्र में वज्र के प्रहार से बड़े बड़े वीर मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। दूसरे शब्दों में कवि कहना चाहते हैं कि बड़े लोग और पूंजीपति ही क्रांति से प्रभावित होते हैं, मतलब तुम्हारी गर्जना से छोटे आम आदमियों को कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो तो हमेशा खुश ही रहते हैं, लेकिन तुम्हारी ये भयंकर मूसलाधार बारिश और भयंकर गर्जना से, मतलब जो भी क्रांति होती है उससे बिजली चमकने से, बिजली चमकने का यहाँ अर्थ है बिजली गिरने का अर्थ कि जब भी क्रांति होती है, अचानक से परिवर्तन आता है, तो उसमें बड़े बड़े जो पूंजीपति लोग हैं वो ही प्रभावित होते हैं। इसके विपरीत जो छोटे छोटे पौधे हैं वो तो हंसते रहते हैं, उन पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मतलब बड़े लोग और पूंजीपति ही क्रांति से प्रभावित होते हैं, इसके विपरीत छोटे पौधे हमेशा, आम आदमी हमेशा खुश रहता है। फिर छत विछत हत अचल शरीर, गगन स्पर्शी स्पर्धा धीर। तो वे उस विनाश से जीवन प्राप्त करते हैं, वे अपार हरियाली से प्रसन्न होकर हाथ हिलाकर तुझे बुलाते हैं। कौन? छोटे छोटे जो पौधे हैं वो तुम्हें पुकारते हैं अपनी आ, मदद के लिए और अपनी खुशी से वो तुम्हें पुकारते हैं। सस्य अपार मतलब हरियाली से हमेशा खुश रहने वाले छोटे छोटे पौधे। दूसरे शब्दों में क्रांति से निम्न व दलित वर्ग को अपने अधिकार मिलते हैं, जबकि क्रांति से बड़े लोग, पूंजीपति लोग प्रभावित होते हैं। खिलखिल हाथ मिलाते तुझे बुलाते, विप्लव रव से छोटे ही शोभा पाते। तो जो छोटे छोटे पौधे हैं वो जब भी विप्लव विनाश होता है, क्रांति होती है, तो उससे वो खुशी ही होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ भी कवि बादल को क्रांति और विद्रोह का प्रतीक मानता है और प्रगतिवादी दृष्टिकोण का विकास हुआ है, प्रकृति का मानवीकरण किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंख पर ही होता जल विप्लव प्लावन। शूद्र प्रफुल्ल जलज से सदा छलकता नीर, रोग शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर। रुद्र रुद्ध कोश है शुद्ध तोष। तो अट्टालिका का अर्थ यहाँ पर है महल, अटारी। आतंक मतलब आतंक भवन मतलब भय का निवास। यज्ञ का अर्थ है कीचड़, प्लावन मतलब बाढ़, शूद्र मतलब तुच्छ, प्रफुल्ल खिला हुआ, प्रसन्न, और जलज का अर्थ है कमल। नीर मतलब पानी, शोक मतलब दुख, और शैशव बचपन, सुकुमार मतलब कोमल, रुद्ध मतलब रुका हुआ, और कोष खजाना, शुद्ध क्रुद्ध, तोष मतलब शांति। तो इसका अर्थ समझ लेते हैं। यहाँ पर कवि कहते हैं कि पूंजीपतियों के ऊंचे ऊंचे भवन मात्र भवन नहीं अपितु ये गरीबों को आतंकित करने वाले भवन है। अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंख पर ही होता जल विप्लन प्लावन। तो ये जो अट्टालिका नहीं है, ये ऊंचे ऊंचे भवन नहीं है, ये गरीबों को आतंकित करने वाले भवन हैं, गरीबों को डराने वाले भवन हैं। ये सदैव गरीबों का शोषण करते हैं। वर्षा से जल प्लावन से मतलब जो सदा पंख पर ही होता जल विप्लव प्लावन, वर्षा से जो बाढ़ आती है वह सदा कीचड़ से भरी धरती को ही डुबोती है। भयंकर जल प्लावन सदैव कीचड़ पर ही होता है। कहने का मतलब है कि जब भी विनाश होता है तो इन पूंजीपति लोगों को ही उससे खतरा होता है, नुकसान होता है। शूद्र प्रफुल्ल, शूद्र मतलब छोटे, प्रफुल्ल मतलब खुश, जलज मतलब कमल, शूद्र प्रफुल्ल जलज से सदा छलकता नीर। जबकि जल जब कमल की पंखुड़ियों पर पड़ता है तो वह अधिक प्रसन्न हो उठता है। तो कहने का मतलब प्रलय से पूंजीपति वर्ग ही प्रभावित होता है। निम्न निम्न वर्ग में बच्चे कोमल शरीर के होते हैं तथा रोग व कष्ट की दशा में भी सदैव मुस्कुराते रहते हैं। तो रोग शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर। रुद्र कोश है शुद्ध दोष, वे क्रांति होने पर भी प्रसन्न रहते हैं। पूंजीपतियों ने आर्थिक साधनों पर कब्जा कर रखा है, उनकी धन इकट्ठा करने की इच्छा अभी भी नहीं भरी है और इतना धन होने पर भी उन्हें शांति नहीं। वे अपनी मतलब रुद्र कोश है शुद्ध दोष, उनको शांति अभी भी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अंगना अंग से लिपटे भी आतंक अंग पर कांप रहे हैं। धनी वर्ज वज्र गर्जन से बादल त्रस्त नयन मुंह डांप रहे हैं। जीर्ण बाहु है क्षीण शरीर तुझे बुलाता कृषक अधीर। हे विप्लव के वीर चूस लिया है उसका सार, हाड़ मात्र ही है आधार ए जीवन के पारावार। तो यहाँ पर कृषक समाज की दयनीय दशा का वर्णन किया है कवि ने और पूंजीपति लोगों पर कुठाराघात करते हुए कहते हैं कि जीर्ण मतलब पुरानी और शिथिल मतलब शिथिल बहु मतलब भुजा, पुरानी भुजा, और क्षीण मतलब कमजोर, कृषक किसान, अधीर व्याकुल, विप्लव मतलब विनाश, सार मतलब प्राण, हाड़ मतलब मात्र केवल हड्डियों का ढांचा, यारावार मतलब समुद्र। तो इसमें कवि कहते हैं कि अपने प्रिय के अंग से लिपटकर भी ये डर रहे हैं, कांप रहे हैं, इनका शरीर कांप रहा है।
धनी वर्ज वज्र गर्जन से बादल त्रस्त नयन मुंह ढांप रहे। तो धनी लोग हैं वो बादलों की कठोर गर्जन से वो एकदम अपने मुंह को छुपा रहे हैं। मतलब कोई क्रांति होती है तो धनी लोग छुपने का प्रयास करते हैं। जीर्ण बाहु है क्षीण शरीर, जीर्ण मतलब कमजोर जो शरीर है। कवि कहता कि हे विप्लव के वीर, शोषण के कारण किसान की बाहें शक्तिहीन हो गई हैं, शरीर कमजोर हो गया है। वह शोषण को खत्म करने के लिए अधीर होकर तुझे बुला रहा है। तुझे बुलाता कृषक अधीर है, तो किसान है वो तुम्हें शोषण के खिलाफ आवाज उठाने के लिए अधीर होकर व्याकुल होकर बुला रहा है। हे विप्लव के, ए विप्लव के वीर, ए विप्लव के वीर किसको कहा? बादलों को। चूस लिया है उसका सार, हाड़ मात्र ही है आधार। उसका पूरा शरीर, उसका पूरा संसार इन पूंजीपति लोगों ने चूस लिया है, उनकी जीवन शक्ति ही छीन ली है, उसका सार तत्व ही चूस लिया है। अब वह सिर्फ हड्डियों का ढांचा मात्र रह गया है। तो हे जीवनदाता, तुम बरस कर किसान की गरीबी दूर करो। तो ये जीवन के पारावार मतलब ये जीवन देने वाले क्रांति करके शोषण को समाप्त करो, उसका अंत करो। तो इन पंक्तियों में कवि ने किसान की दयनीय दशा का सजीव चित्रण किया है, विद्रोह की भावना का वर्णन किया है। क्षीण शरीर में अनुप्रास अलंकार है बच्चों, स और स दो बार आया तो अनुप्रास अलंकार है, और मानवीकरण अलंकार भी है कि बादलों को मानव का रूप दिया है, और तत्सम शब्दावली आई है, छंद एकदम मुक्त है, संबोधन शैली का भी प्रयोग किया है और चित्रात्मक शैली का भी प्रयोग किया गया है कि हमें ये दृश्य पूरा चित्रात्मक लगता है जब ये कविता का हम भावार्थ पढ़ते हैं। तो विप्लव का वीर किसको कहा गया है? बादलों को। और कवि ने यहाँ किसकी दुर्दशा का वर्णन किया है? बादलों की, आ, किसानों की, है ना। तो भारतीय कृषक की दुर्दशा के बारे में अगर आपको बताना होगा तो क्या बताओगे कि पूरी तरह से शोषित है, वह गरीब है, बेसहारा है, शोषकों ने उससे जीवन की सारी सुविधाएं छीन ली हैं। इस तरह से आप भावार्थ अच्छे से समझ जाओगे तो उसके उत्तर भी अच्छे से कर लोगे। तो जीवन के पारावार बादल को कहा गया है यहाँ पर। बादल वर्षा करके जीवन को बनाए रखते हैं, इसके लिए फसल उत्पन्न होती है तथा पानी की कमी दूर होती है।
और क्रांति से शोषण समाप्त होता है और जीवन खुशहाल बनता है। इसके लिए बादलों को पारावार कहा गया है। बादल राग Surykant Tripati Nirala द्वारा रचित ये कविता का भावार्थ मैंने बहुत ही सरल भाषा में समझाया था। आपको ये कविता अच्छे से समझ में आई होगी। आज हम इसके महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों पर चर्चा करने वाले हैं और सारे प्रश्नों के उत्तर मैं सरल भाषा में प्रस्तुत करने जा रही हूँ। मैं Kavita Kaushik बहुत ही आपको आसान लैंग्वेज में सभी प्रश्नों के उत्तर समझाने जा रही हूँ। बने रहिएगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा। बादल राग में हमने क्या देखा था कि बादल जो है वह क्रांति के रूप में है और जो पूंजीपति लोग हैं और जो कमज़ोर लोग हैं, कमज़ोर लोगों का पूंजीपति लोग हमेशा शोषण करते आए हैं। तो पूंजीपति लोगों के लिए ये बादल खतरे की घंटी है, जबकि जो कमज़ोर वर्ग है, जो शोषित वर्ग है, उनके लिए ये क्रांति के रूप में आया है। तो बादल जब भी गरजते हैं तो पूंजी पूंजीपति वर्ग जिन्होंने काला धन कमा के जमा पूंजी की हुई है वो हमेशा आतंकित रहते हैं, आशंकित रहते हैं। जबकि जो कमज़ोर वर्ग है, जो किसान हैं या फिर दूसरे जो गरीब लोग हैं, जब भी बादल गरजते हैं तो वे खुश होते हैं। तो दोनों ही वर्ग के लिए अलग-अलग रूप में बादल को यहाँ पर बताया गया है। चलिए मैं इसके महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर आपको समझाने जा रही हूँ। बने रहिएगा बच्चों, वीडियो अंत तक देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक तो बनता है ना, लाइक करके ही जाना है आपको, ठीक है। पहला प्रश्न बताती हूँ मैं आपको। अस्थिर सुख पर दुख की छाया पंक्ति में दुख की छाया किसे कहा गया है और क्यों? तो ये CBSE ने पूछा है, कब? 2009 में। तो अस्थिर सुख पर दुख की छाया पंक्ति में दुख की छाया किसे कहा गया है? तो दुख की छाया मानव जीवन में आने वाले दुखों और कष्टों को कहा है। कवि का मानना है कि संसार में सुख कभी स्थायी नहीं होता, उसके साथ साथ दुख का भी प्रभाव रहता है। धनी शोषण करके अपर्याप्त संपत्ति जमा करता है, परंतु उसे सदैव क्रांति की आशंका रहती है। वह सब कुछ छीनने के डर से भयभीत रहता है। प्रश्न नंबर दो, आसानी पात से स्थापित उन्नत सत सतवीर पंक्ति में किसकी ओर संकेत किया गया है? तो 2013 और 2009 दोनों में ही आया हुआ है। इस पंक्ति में कवि ने पूंजीपति या शोषक या धनिक वर्ग की ओर संकेत किया है। बिजली गिरना का तात्पर्य है क्रांति से। क्रांति से जो विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग है उसकी प्रभुसत्ता समाप्त हो जाती है और वह उन्नति के शिखर से गिर जाता है और उसका घमंड जो है वो चूर चूर हो जाता है। तो अचानक से बिजली जब कड़कती है तो बिजली गिरने का यहाँ पर मतलब बताया गया है कि अचानक से जो क्रांति होती है तो जो धनिक वर्ग है वो कांप उठते हैं। चलिए आगे बढ़े। विप्लव रव से छोटे हैं शोभा पाते पंक्ति में विप्लव रव से क्या तात्पर्य है और छोटे ही हैं शोभा पाते ऐसा क्यों कहा गया है?
उत्तर है, विप्लव रव से तात्पर्य है क्रांति गर्जन। जब जब क्रांति होती है तब तब शोषक वर्ग या सत्ताधारी वर्ग के सिंहासन डोल जाते हैं, उनकी संपत्ति, प्रभुसत्ता आदि समाप्त हो जाती है। कवि ने कहा है कि क्रांति से छोटे ही शोभा पाते हैं। यहाँ छोटे से तात्पर्य है आम आदमी। आम आदमी ही शोषण का शिकार होता है, उसका छिनता कुछ भी नहीं है, अपितु उसे अधिकार मिलते हैं, उनका शोषण समाप्त हो जाता है। बादलों के आगमन से प्रकृति में होने वाले किन किन परिवर्तनों को कवि रेखांकित करते हैं, ये कविता रेखांकित करती है। तो उत्तर है, पहला पॉइंट है बादल गर्जन करते हुए मूसलाधार वर्षा करते हैं। दूसरी बात है पृथ्वी से पौधों का अंकुरण होने लगता है। तीसरा है मूसलाधार वर्षा होती है। फोर्थ है बिजली चमकती है तथा उसके गिरने से पर्वत शिखर टूटते हैं। और चौथा है हवा चलने से छोटे छोटे पौधे हाथ हिलाते से प्रतीत होते हैं। और पांचवा है गर्मी के कारण दुखी प्राणी बादलों को देखकर प्रसन्न हो जाते हैं। आगे बढ़े, फिफ्थ क्वेश्चन है, कविता में रूपक अलंकार का प्रयोग कहाँ कहाँ हुआ है, संबंधित वाक्यांश को छांट कर लिखिए। तो रूपक अलंकार के प्रयोग की पंक्तियाँ कौन कौन सी हैं, चलिए देखते हैं। पहली है तीर्ति समीर सागर पर, फिर है अस्थिर सुख पर दुख की छाया, तीसरा है ये तेरी रणतरी। तो देखो तीर्ति समीर सागर पर मतलब समीर रूपी सागर, और ये तेरी रणतरी तो रण रूपी तरी, भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, ए विप्लव के बादल और ए जीवन के पारावार। तो सबको रूपक के अलग रूप में बताया है। तो जीवन के पारावार बताया है और विप्लव के बादल मतलब विप्लव क्या, क्रांति, एकदम से क्रांति के बादल बताया है। तो इस तरह से रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। प्रश्न नंबर छह, कवि बादलों को किस रूप में देखता है? कालिदास ने मेघदूत काव्य में मेघों को दूत के रूप में देखा, अपना कोई काल्पनिक बिंब दीजिए। तो कवि किस रूप में बादल को देखता है? तो कवि तो क्रांति के प्रतीक के रूप में देखता है। बादलों के द्वारा वह समाज में व्याप्त शोषण को खत्म करना चाहता है ताकि शोषित वर्ग को अपने अधिकार मिल सके। और काल्पनिक बिंब है कि हे आशा के रूपक, हमें जल्दी ही सिक्त कर दो अपनी उजली और छोटी छोटी बूंदों से जिनमें जीवन का राग छिपा है, वे आशा के संचालित, हे आशा के संचारित बादल। अगला प्रश्न है, क्रांति की गर्जना का शोषक वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ता है? उनका मुख ढकना किस मानसिकता का द्योतक है? बादल राग कविता के आधार पर उत्तर दीजिए। तो उत्तर है, शोषक वर्ग ने आर्थिक साधनों पर एकाधिकार जमा लिया है, परंतु क्रांति की गर्जना सुनकर वह अपने सत्ता को खत्म होते देखता है, वह बुरी तरह भयभीत हो जाता है, उसकी शांति समाप्त हो जाती है। शोषक वर्ग का मुख ढकना उसकी कमजोरी स्थिति को दर्शाता है। क्रांति के परिणामों से शोषक वर्ग भयभीत है।
प्रश्न नंबर नौ, बादल राग जीवन निर्माण के नए राग का सूचक है, स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, बादल राग कविता में कवि ने लघु मानव की खुशहाली का राग गाया है। वह आम व्यक्ति के लिए बादल का आह्वान क्रांति के रूप में करता है। किसानों तथा मजदूरों की आकांक्षाएं बादल को नव निर्माण के राग के रूप में पुकार रही हैं। क्रांति हमेशा वंचितों का प्रतिनिधित्व करती है। बादलों के अंग अंग में बिजलियां सोई हैं। वज्रपात से शरीर आहत होने पर भी वे हिम्मत नहीं हारते। गर्मी से हर तरफ कुछ रूखा सूखा और मुरझाया सा है। धरती के भीतर सोए अंकुर नव जीवन की आशा में सिर ऊंचा करके बादल की ओर देख रहे हैं। तो प्रश्न अच्छा है, आ सकता है एग्जाम में। बादल राग कविता में ए विप्लव के वीर किसे कहा गया है? बहुत अच्छा प्रश्न है और क्यों कहा गया है, क्या कहा गया है? ए विप्लव के वीर। तो उत्तर है, बादल राग कविता में ए विप्लव के वीर बादल को कहा गया है। बादल घनघोर वर्षा करता है तथा बिजलियां गिराता है, इससे सारा जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। बादल क्रांति का प्रतीक है। क्रांति आने से बुराई रूपी कीचड़ समाप्त हो जाता है तथा आम व्यक्ति को जीने योग्य स्थिति मिल जाती है। बादल राग शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए, सिद्ध कीजिए। तो बादल राग क्रांति की आवाज़ का परिचायक है। ये कविता जन क्रांति की प्रेरणा देती है। कविता में बादलों के आने से नए पौधे हर्षित होते हैं। उसी प्रकार क्रांति होने से आम आदमी को विकास के नए अवसर मिलते हैं। कवि बादलों का बारिश करने या क्रांति करने के लिए करता है। ये शीर्षक उद्देश्य के अनुरूप है, अतः ये सर, शीर्षक सर्वथा उचित है। प्रश्न नंबर बारह, विप्लवी बादल की युद्ध नौका की कौन कौन सी विशेषताएं बताई गई हैं? तो कवि ने विप्लवी बादल, विप्लवी बादल मतलब क्रांतिकारी बादल की युद्ध नौका की विशेषता बताई है। पहली है, ये समीर सागर में तैरती हैं, ये भेरी गर्जन से सजग है, इसमें ऊंचाई ऊंची आकांक्षाएं भरी हुई हैं। तो आगे एक पद्यांश दिया बच्चों, और इस पद्यांश से आपको एग्जाम में जैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, पंक्तियां दे देंगे पाँच छः और उसमें से कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये पद्यांश है यहाँ पर, इसमें से प्रश्न पूछा गया कि कवि अट्टालिकाओं को आतंक भवन क्यों मानता है, और दूसरा पूछा गया पंख और जलज का प्रतीकार्थ क्या है, और फिर तीसरा एक पंक्ति का अर्थ पूछा है, और चौथा पूछा है शिशु का उल्लेख यहाँ क्यों किया गया है। तो पहला जो प्रश्न है कि कवि अट्टालिकाओं को आतंक भवन क्यों मानता है, इसका उत्तर है धनिकों के आवासा को, आवासों को, आवास मतलब रहने की जगह, तो धनिकों के आवासों को आतंक भवन की संज्ञा दी गई है क्योंकि इस भवनों में शोषण के नए नए तरीके खोजे जाते हैं। ये आवास शोषण से लूटी हुई संपत्ति के केंद्र होते हैं। फिर दूसरा पूछा पंख और जलज का प्रतीकार्थ बताइए।
तो पंख का प्रतीकार्थ साधारण शोषित एवं उपेक्षित लोग तथा अट्टालिका शोषक पूंजीपतियों का प्रतीक है। फिर तीसरा प्रश्न पूछा है कि आशय स्पष्ट कीजिए। एक पंक्ति दी गई है, सदा पंख पर ही होता जल विप्लव प्लावन। तो इसका आशय ये है कि सदा पंख पर ही होता जल विप्लन प्लावन का आशय वर्षा से जो बाढ़ आती है वह सदा कीचड़ भरी धरती को ही डुबोती है, अर्थात शोषण की मार सबसे अधिक दबे कुचले और गरीबों को ही झेलनी पड़ती है। तो बच्चों ये समझ में आया होगा यहाँ पर। चलिए आगे बढ़े। बादल राग कविता में कवि निराला की किस क्रांतिकारी विचारधारा का पता चलता है? बादल राग कविता में कवि निराला की किस क्रांतिकारी विचारधारा का पता चलता है, देखते हैं। इंपॉर्टेंट है प्रश्न। बादल राग कविता में कवि की क्रांतिकारी विचारधारा का ज्ञान होता है। वह समाज में व्याप्त पूंजीपति पूंजीवाद का घोर विरोध करता हुआ दलित शोषित वर्ग के कल्याण की कामना करता हुआ उन्हें समाज में उचित स्थान दिलाना चाहता है। कवि ने बादलों की गर्जना, बिजली की कड़क को जनक्रांति का रूप बताया है। इस जनक्रांति में धनी वर्ग का पतन होता है और छोटे वर्ग, मजदूर, गरीब, शोषित आदि उन्नति करते हैं। अगला प्रश्न है, बादल राग कविता में अट्टालिकाओं को आतंक भवन क्यों कहा गया है? अच्छा प्रश्न है बच्चों। बादल राग कविता में अट्टालिकाओं को आतंक भवन इसलिए कहा गया है क्योंकि इन भवनों में शोषण के नए नए तरीके खोजे जाते हैं। ये ऊंचे ऊंचे भवन शोषण से लूटी हुई संपत्ति के केंद्र होते हैं।
इसके हम महत्वपूर्ण सभी MCQs कंप्लीट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। बादल राग के कवि कौन है? Surykant Tripathi Nirala, कमलकांत त्रिपाठी निराला, Surykant Tripathi निराला, कमलकांत तिवारी निराला। तो इसके कवि हैं Surykant Tripathi Nirala. दूसरा प्रश्न है, कवि बादल का आह्वान किस रूप में करता है? वर्षा के रूप में, क्रांति के रूप में, शांति के रूप में, मजबूरी के रूप में। तो इसका सही जवाब है क्रांति के रूप में। तीसरा, बादलों को क्रांति का क्या बताया गया है? आया हुआ प्रश्न है और अच्छा प्रश्न है, फिर से पूछा जा सकता है। तो बादलों को क्रांति का दूत बताया गया है। मानव जीवन में सुख कैसा है? मानव जीवन में सुख स्थिर नहीं है, मतलब अस्थिर है, आता जाता रहता है, कभी सुख कभी दुख। सुख किसके समान चंचल और अस्थिर है? सुख बादल के समान, हवा के समान, बिजली के समान, मन के समान। सही जवाब होगा मन के समान। मानव जीवन में किस छाया का आवागमन चलता रहता है? तो मानव जीवन में सुख और दुख की छाया का आवागमन चलता रहता है।
संसार के दुख से दुखी और जले हृदय पर किसका विस्तार फैला हुआ है? तो संसार के दुख से दुखी और जले हृदय पर क्रांति का विस्तार फैला हुआ है। क्रांति संसार में किसकी सृष्टि करती है? क्रांति संसार में सुख और अशांति की सृष्टि करती है। कविता में बादल किसका प्रतीक है? इस कविता में बादल क्रांति का प्रतीक है। धरती का शोषण कौन कर रहा है? सर्दी, गर्मी, वर्षा, बसंत। तो धरती का शोषण गर्मी कर रही है। अगला प्रश्न है, क्रांति के बादलों की वज्र गर्जना से कौन सा वर्ग भयभीत हो जाता है? तो क्रांति के बादलों की वज्र वज्र मतलब बहुत भयंकर वाली गर्जना से पूंजीपति वर्ग है वो भयभीत हो जाता है। तेज बरसात से कौन धाराशायी हो जाते हैं? तेज बरसात से बड़े बड़े वृक्ष धाराशायी हो जाते हैं। धाराशायी होना मतलब ढेर हो जाते हैं, गिर जाते हैं। क्रांति का सबसे अधिक लाभ किसे मिलता है? क्रांति का सबसे अधिक लाभ निम्न वर्ग को मिलता है। निम्न वर्ग मतलब एकदम जो मजदूर लोग हैं, कमजोर हैं, गरीब लोग हैं, उनको मिलता है। अंगना अंग से लिपटे कौन कांप रहे हैं? तो अंगना अंग से लिपटकर धनी लोग जो होते हैं वो कांप रहे हैं। बादलों को अधीरता से कौन बुला रहा है? तो बादलों को अधीरता से मतलब व्याकुलता के साथ कृषक समाज जो है वो बुला रहा है, मतलब किसान बुला रहे हैं। रुद्ध कोश है शुद्ध तोष, यहाँ रुद्ध का अर्थ है रुका हुआ, क्रोधित, भरा हुआ, खाली। तो रुद्ध का मतलब है रुका हुआ। शैशव का सुकुमार शरीर किसमें हंसता है? तो शैशव का, शैशव मतलब शिशु जो होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं एकदम, उसका शरीर किसमें हंसता है? रोग शोक में हंसता है। जीर्ण बाहु, जीर्ण मतलब कमजोर, और क्षीण शरीर, यहाँ क्षीण का अर्थ क्या है? तो क्षीण विशाल, घायल, मोटा। क्षीण इसका अर्थ है, क्षीण का अर्थ होगा क्षीण, क्षीण मतलब एकदम कम, कमजोर। रोग शोक में भी किसका सुकुमार शरीर हंसता है? देखो पहले वाले प्रश्न में पूछा था कि शैशव का सुकुमार शरीर किसमें हंसता है, तो उसका उत्तर था रोग शोक। और अब भी पूछा है रोग शोक में किसका सुकुमार शरीर हंसता है, तो आएगा शैशव।
बादल राग कविता में रणतरी किससे भरी होने की बात कही है? तो रणतरी आकांक्षाओं से भरी होने की बात कही है। रुद्ध घोष है शुद्ध तोष, तो यहाँ घोष नहीं आएगा, कोष आएगा। यहाँ शुद्ध का अर्थ है खिन, हृदय, किसान, तप्त, तो इसका सही उत्तर होगा खिन। बादल राग कविता में सुख को कैसा बताया गया है? बादल राग कविता में सुख को अस्थिर बताया गया है। आतंक अंक पर कौन कांप रहे हैं? धनी लोग कांप रहे हैं। जल विप्लन प्लावन हमेशा किस पर होता है? तो जल विप्लव, विप्लव मतलब बहुत ज़्यादा जल का भर जाना, तो जल विप्लव होता है एक तरह से बाढ़ आ जाना, तो ये हमेशा किस पर होता है? कीचड़ पर। बादल राग किस प्रकार की कविता है? बादल राग प्रगतिवादी कविता है। कविता के भी अलग अलग रूप होते हैं, जैसे छायावादी, प्रयोगवादी, नई कविता, स्वच्छंदवादी। तो ये जो कविता है बादल राग, ये प्रगतिवादी कविता है। निराला ने किस छंद में रचनाएं लिखी? निराला ने मुक्त छंद में रचनाएं लिखी। बादल राग कविता किस काव्य संग्रह से संकलित है? ये अनामिका से संकलित है। आपको एक तो कवि का नाम याद रखना है, दूसरा जो कविता है वो कौन से ग्रंथ में संकलित है वो भी आपको ध्यान में रखना है। धन्यवाद मेरे विद्यार्थी मित्रों, वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मेरे खुद के चैनल का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, उसको भी सब्सक्राइब कर लें ताकि ग्रामर से रिलेटेड वीडियो आप वहाँ पर देख सकें। Thank you so much.